पी शिवशंकर का जीवन परिचय। पी शिवशंकर का जन्म 10 अगस्त 1929 को हैदराबाद जिले की ममिदीपल्ली में हुआ था। हैदराबाद वर्तमान में तेलंगाना की राजधानी है और उनकी मृत्यु 27 फरवरी 2017 को नई दिल्ली में निधन हो गया। इनका पूरा नाम पुंजला शिव शंकर है। इनके पिता का नाम श्री पी बशिया था। इन्होंने हिंदू कॉलेज अमृतसर से बीए की पढ़ाई की, उसके बाद लॉ कॉलेज उस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद से एलएलबी किया। इनका विवाह 2 जून 1955 को डॉक्टर श्रीमती पी लक्ष्मीबाई से हुआ था। इनके दो बेटे और एक बेटी हैं। पी शिवशंकर ने गरीबों की सेवा की और हमारे देश के कल्याण के लिए काम किया। वह 1974 और 1975 के दौरान आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में न्यायाधीश थे। वह 1979 में सिकंदराबाद से 6वीं लोकसभा के लिए चुने गए थे। वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में थे। 1980 में उन्होंने पुनः सिकंदराबाद निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव जीता। उन्हें 1980 में तीसरे इंदिरा गांधी मंत्रिमंडल में कानून और न्याय मंत्रालय का मंत्री बनाया गया था। शिवशंकर ने सरकार में कई पदों पर कार्य किया था। 1985 में पी शिवशंकर गुजरात से राज्यसभा के लिए चुने गए और 1993 तक राज्यसभा में दो पदों के लिए बने रहे। वह इन शर्तों के दौरान विदेश मामलों के मंत्री और मानव संसाधन विकास मंत्री थे। वह 1987 से 1988 तक योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे। पुंजला शिव शंकर एक भारतीय राजनेता थे। उन्होंने विदेश मामलों, कानून और पेट्रोलियम मंत्री के रूप में कार्य किया। वे इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के मंत्रिमंडल में एक बहुत ही प्रभावशाली मंत्री थे। भारत के सबसे वरिष्ठ राजनेताओं में से एक थे। पी शिवशंकर ने 21 सितंबर 1994 को सिक्किम के गवर्नर के रूप में शपथ ली। वह 11 नवंबर 1995 तक पद पर बने रहे। वह 1995 से 1996 तक केरल के राज्यपाल भी थे।